अगर वही बिचौलिया के माध्यम से अगर लोग जाए तो उनका जो है कि काम होता है। वोट के लिए सबको अधिकार है, वैसे मजदूर को निबंधित होने के लिए सबको अधिकार है। अगर निबंधित मजदूर है तो कोई किसी को ब्रोकर के माध्यम से क्यों आएगा? जो लेबर इंस्पेक्टर जब है तो वो सर वो डायरेक्ट क्यों नहीं काम करेगा, अपने जांच के हिसाब से क्यों नहीं काम करेगा? कि रजिस्ट्रेशन रद्द कराने की धमकी दी जाती है कि आपका रजिस्ट्रेशन रद्द करवा देंगे जो कि अगर मुझे पैसा नहीं देते हैं।
उनकी बच्ची की शादी के लिए पचास हज़ार रुपया मिला, उनसे बिचौलिए ने पचास पच्चीस हज़ार ले लिया। किस तरह से नीतीश कुमार की सरकार अनुशासन की बात, सुशासन की बात करते हैं, सुशासन चल रहा है, विकास हो रहा है, लेकिन यही तो देखा गया है कि आज बैठे हुए हैं मजदूर लोग, इनका निबंधन नहीं हो रहा है, निबंधन कराने के लिए पैसे देना पड़ रहा है।
सब्सक्राइब करें हमारा चैनल PRAKASH NEWS LIVE और दबाएं बेल आइकन हमारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
यहाँ पर कांटी कार्यालय में बिहार राज्य कंस्ट्रक्शन वर्कर्स यूनियन कांटी इकाई की बैठक कर रहे हैं। बैठक का मूल उद्देश्य है चूँकि मजदूरों ने असंगठित क्षेत्र के मजदूरों के लिए संघर्ष करके हमारा union All India United Trade Union Centre ने संघर्ष करके इनके कल्याण के लिए कुछ योजनाकारी चीज़ों को लागू करने में सफलता पाई। निबंधित मजदूरों को एक्सीडेंटल डेथ होने पर चार लाख रुपए दिए जाते हैं, उनके बच्ची की शादी के लिए पचास हज़ार रुपये दिए जाते हैं, साठ साल के बाद उनके लिए एक हज़ार पेंशन का स्कीम है, बच्चे की पढ़ाई के लिए जो कंप्यूटर का पढ़ाई कर रहे हैं उनके लिए अलग अनुदान है, ये नर्स की पढ़ाई के लिए अलग अनुदान है, पॉलिटेक्निक की पढ़ाई के लिए अलग अनुदान है। इस तरह की जो योजना, कल्याणकारी योजनाएं चालू की गई है, तो ये निबंधन पहले कैंप लगाकर किया जाता था, ऑफलाइन होता था, लेकिन ऑनलाइन होने से एक बार खर्चा बढ़ गया, एक हज़ार से ऊपर माने बिचौलिया लोग ले रहे हैं और ये मजदूरों की सही जानकारी नहीं मिल पा रही। लेकिन हम लोगों ने यहीं पर दबाव बनाकर जब ऑफलाइन होता था तो कैंप लाया गया। तो आज के ये मीटिंग के माध्यम से मैं श्रम विभाग के अधिकारियों को चेतावनी देना चाहते हैं, ध्यान आकर्षित करना चाहते हैं कि आप पूर्व के भांति कैंप लगाकर मजदूरों का रजिस्ट्रेशन करें। कैंप लगाकर रजिस्ट्रेशन होगा तो सभी तरह के मजदूर उसमें रजिस्ट्रेशन करा पाएंगे और ये ऑफलाइन हो, ऑनलाइन की व्यवस्था को स्थगित किया जाए। दूसरे हैं जो बिचौलिया के मार्फत से जो आज मजदूरों के 50% पर काम लेकर के, ये नागेंद्र शाह हैं, पचपकड़ी से आए हैं, उनकी बच्ची की शादी के लिए पचास हज़ार रुपया मिला, उनसे बिचौलिए ने पचास पच्चीस हज़ार ले लिया। तो जो मजदूरों के ने संघर्ष करके, लड़ाई लड़के, कुर्बानी के बल पर जो हक अधिकार पाए हैं, उसमें आज बिचौलिए आज सेंधमारी कर रहे हैं। किसी की मृत्यु के उपरांत चार लाख रुपये मिलते हैं, उसमें भी बिचौलिए दो लाख रुपया वो ले रहे हैं। ये काम उनके बिचौलिए और अधिकारी के मेल से हो रहा है। तो आज यहाँ की बैठक हम लोग कर रहे हैं कि हमारा जिला सम्मेलन उनतीस सितंबर को मारीपुर शिक्षक संघ भवन में है, ये उसी की तैयारी को लेकर है। और ये साथ साथ ये जो एक हज़ार पेंशन है, एक हज़ार पेंशन में किसी का काम नहीं चलने वाला है। हम लोग इस आज के के माध्यम से करते हैं कि सरकार कम से कम हमारे लिए पाँच हज़ार का असंगठित क्षेत्र के निबंधित मजदूरों के लिए पाँच हज़ार पेंशन का स्कीम करे। बच्ची का शादी के उपरांत जो पचास हज़ार रुपये दिए जाते हैं वो एक लाख रुपये करे और मृत्यु होने पर जो चार लाख रुपये ये राशि को बढ़ाकर दस लाख राशि करे। इन्हीं सारी मांगों को लेकर आज हम लोग बैठक कर रहे हैं और सम्मेलन की तैयारी में लगे हुए हैं और इन राशियों को माने प्राप्त करने के लिए हम आंदोलन आगे तेज होगा, इसी को लेकर हम लोग बैठ रहे हैं।
क्या लग रहा है सरकार दोहरी नीति अपना रही है क्या ऐसा?
सरकार दो ये देख रहे हैं कि किस तरह से नीतीश कुमार की सरकार अनुशासन की बात, सुशासन की बात करते हैं। सुशासन चल रहा है, विकास हो रहा है, लेकिन यही तो देखा गया है कि आज बैठे हुए हैं मजदूर लोग, इनका निबंधन नहीं हो रहा है। निबंधन कराने के लिए पैसे देना पड़ रहा है। वो जो अढ़ाई सौ का जहाँ पैसे लगता है वहाँ एक हज़ार रुपया इनको खर्च करना पड़ रहा है, बिचौलिए के पास जाना पड़ता है। वो बच्चे की शादी के लिए बिचौलिए के पास जाते हैं, बिचौलियों का विकास हो रहा है, दलालों का विकास हो रहा है और मेहनत कश वो मारे जा रहे हैं। वो पैसे देने के लिए, घूस देने के लिए बाध्य हैं, उनको काम नहीं मिल रहा है। विकास हो रहा है, कंस्ट्रक्शन के मजदूरों के पास काम नहीं है, वो बैठे हुए हैं, उनका परिवार चलाना कठिन हो रहा है। परिवार की मैंने इतनी हालत ख़राब है कि आज हमारे घर की महिलाएं कंस्ट्रक्शन में कभी नहीं काम करती थी, जो मर्दों को आज काम नहीं मिल रहा है, वो महिलाएं भी आज जिम्मेवारी लेने के लिए कंस्ट्रक्शन के क्षेत्र में उतर रही है, वो भी कढ़ाई ढो रही है, वो मसाला मिक्सिंग कर रही है। ये जो ये संकट परिवार पर आया हुआ है उसके के लिए महिलाएं भी आज काम करने के लिए मजबूर।
सरकार नियम नहीं बदलती है तो आप लोग आंदोलन भी कर सकते हैं।
हाँ, इसके लिए आंदोलन करेंगे, कमिश जिला स्तर से लेकर कमिश्नरी और राज्य तक हम लोग घेराव करेंगे।
नाम क्या हुआ?
मैं नरेश राम, बिहार राज्य कंस्ट्रक्शन यूनियन का राज्य उपाध्यक्ष।
कि कांटी का जो जो निबंधित मजदूर है उनको जो है कि कांटी के जो इंस्पेक्टर हैं वो मैंने अलग अलग ढंगों से जो है कि लाभ देने के काम करते हैं, है ना। कोई ऑफिस में आ, उनका जो ऑफिस है यहाँ पर मंगलवार के दिन रहना है तो मंगलवार के दिन आते नहीं हैं, कभी सोमवार को आते हैं, कभी बुधवार को आते हैं, कभी आए कभी मजदूरों जो है कि यहाँ उनके इंतज़ार में लगे रहते हैं, बैठे रहते हैं कि हाँ लेबर इंस्पेक्टर आएंगे और इनको पता ही नहीं चलता है। फ़ोन करने के बाद में जो है कि ये कहीं रहते हैं, कहीं रहते हैं। और जो मजदूर कहीं जो अलग से अगर वो निबंधित करवा के अगर आते हैं इनके पास में तो वह है कि वो पूछते हैं कि हाँ आपको किसने निबंधित किया है। अगर जो भी बिचौलिया है उनका अगर नाम नहीं आए तो उनका अप्रूवल नहीं हो पाता है, उनको रिजेक्ट कर दिया जाता है। जो मजदूर अगर जिनके अगर अगर बीते जो है तीन साल पहले जिनकी रजिस्ट्रेशन हुई है है ना, उनकी बच्ची की शादी भी अगर हुई है, वो अगर आ रहे हैं, अगर वो बिचौलिया के माध्यम से अगर नहीं आते हैं, अगर यह यहाँ पर कांटी में एलियो के पास, तो उनको जो है कि उसका रिजेक्ट कर दिया जाता है कि नहीं नहीं आपका ये कुछ ना कुछ करप्शन आधार को हो, जो ना कुछ ना कुछ हो डाल दिया जाता है कि नहीं नहीं आपका तो ये तो मिलेगा नहीं।
अच्छा, कितने लोगों के साथ ऐसा हुआ?
ऐसा बहुत लोगों के साथ में हुआ है। यहाँ तक हुआ है कि जिनकी उम्र, जिनको जो है कि पचपन साल था 2019 में, आज उनकी साठ साल उम्र हो गई, और वो जब पेंशन के एक हज़ार पेंशन देना है ना, सरकार कहना रही है कि हाँ एक हज़ार पेंशन यहाँ से मिलेगा, वो भी अगर बिचौलिया के माध्यम से अगर नहीं पहुँचे तो उनको भी वो होना मुश्किल है। और हाँ कांटी सही जो है कि ये पूरे पूरे बिहार में ऐसा स्थिति है, पूरे जिला भी इसका ऑफिस वहाँ है, वहाँ भी ऐसे जो है कि लोग बहला फुसला, अगर वही बिचौलिया के माध्यम से अगर लोग जाए तो उनका जो है कि काम होता है, है ना।
कांटी सहित अन्य जगह का भी मामला है। क्या चाहते हैं आप लोग?
तो हम चाहते हैं कि ये भ्रष्टाचार है, ये ऐसा नहीं होना चाहिए। ये लोकतंत्र है, राजतंत्र नहीं किसी एक कोई राजा बनकर कोई किसी में कोई शासन करे। जैसे कि वोट के लिए सबको अधिकार है, वैसे मजदूर को निबंधित होने के लिए सबको अधिकार है। अगर निबंधित मजदूर है तो कोई किसी को ब्रोकर के माध्यम से क्यों आएगा? जो लेबर इंस्पेक्टर जब है तो वो सर वो डायरेक्ट क्यों नहीं काम करेगा, अपने जांच के हिसाब से क्यों नहीं काम करेगा? तो वो अपने हिसाब से नहीं, वो बिचौलिया के माध्यम से काम
सरकार तो बोलती है सुशासन की सरकार है, बिहार में लगातार भ्रष्टाचार खत्म हो चुका है पूरी तरह से।
नहीं। भ्रष्टाचार क्या ख़त्म हो रहा है? ये तो भ्रष्टाचार ख़त्म हो रहा है, भ्रष्टाचार तो कई गुना बढ़ गया। भ्रष्टाचार तो यहाँ आ गया, भ्रष्टाचार तो यहाँ पर ला दिया कि लोग जो है कि इसमें जो है यानी कि पैसा इतना मजबूर कर दी है बिचौलिया कि अगर पैसा ना देने के बाद उनकी मारने की धमकी दिया जाता है, उनकी रजिस्ट्रेशन रद्द कराने की धमकी दी जाती है कि आपका रजिस्ट्रेशन रद्द करवा देंगे जो कि अगर मुझे पैसा नहीं देते हैं तो। इतना भ्रष्टाचार है, भ्रष्टाचार तो बढ़ते कई गुना बढ़ गया।
क्या परिचय हो भैया?
मेरा नाम शिव बाला कुमार हुआ।
सब्सक्राइब करें हमारा चैनल PRAKASH NEWS LIVE और दबाएं बेल आइकन हमारे खबर सबसे पहले देखने के लिए।